कैसे शुरू करें कम लागत में गुड़ बनाने का बिजनस नमस्का दोस्तों एक बड़ फिसे आपका स्वागत करती होगे क्रेडिट में और आज जो हम जिस बिजनस की बात कर रहे हैं वो है गुड़ बनाने का बिजनस हम सब जानते हैं कि अब क्योंकि सब लोग health conscious हो गए है diet conscious हो गए है तो ऐसे में चीनी को बहुत ही तीजी से replace कर रहा है गुड़ और असब भाव एक सी बात है गुड़ में आयन की मातरा जादा होती है गुड़ आपकी health के लिए अच्छा होता है हड़ियां इससे मजबूत होती है तो इन सब चीजों को देखते हुए जादा तर लोग जो है अब बचाते हैं कि वो चाय में भी गुड़ मिलाके पिए और कई ऐसी चीजों में वो गुड़ का इस्तेमाल करते हैं जहाँ पर पहले चीनी का इस्तेमाल किया जाता था आपको ये वीडियो पसंद आए तो ज़रूर लाइक कीजेगा और हमारे चानल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजेगा इसके अलावा बैल आइकॉन का बटन जरूर दबाईएगा क्योंकि आज का ये वीडियो बहुत महत्वपूर्ण है आपके लिए और अगर आप किसी ऐसे एरिया में रहते हैं जहांपर गन्य की जो खेती है वो जादा होती है तो आपके लिए तो ये वीडियो बनता ही है क्योंकि हम सब जानते हैं की गुर्ट जो है वो गन्य से तयार होता है तो ये इसका पूरा प्रोसीजर क्या है और कैसे आप इसका बिजनस टार्ट कर सकते हैं इसका आइडिया आज आपको इस वीजियो के जरीए मिलेगा तो चलिए शुरुआत करते हैं गुड़ बनाने के लिए सामगरी गुड बनाने के लिए मुख्य समगरी के रूप ने गन्य का प्रयोग किया जाता है गुड बहुत सारे सोसिस से मिलकर भी बना होता है जैसे खजूर का गुदा, नारिकल का जूस आदी लेकिन इसे बनाने में सबसे जादा उप्योग गन्य के रसका होता है और जादातर लोग इसी को यूज़ करते है गन्य कहां से प्राप्त करें उत्तर प्रदेश में गन्ना 315 से 325 रुपे प्रति क्विंटल तक है गुड बनाने की मशीन गन्ने का रस निकालने के लिए मशीन के अवशक्ता होती है जिसे आमतोर पे गन्ना क्रशर मशीन कहा जाता है गन्ने का रस निकालने के लिए दो प्रकार की मशीने होती है में अत्यादिक समय लगता है गुड़ बनाने के लिए अन्य आवश्यक सामगरी और उनकी लागत मोटर के साथ डबल रोलर शुगर केंग प्रशर जू स्टोरिज टैंग लोही का बड़ा बरतन हैंडल सहीत स्टोरिज टैंग लंबे हैंडल के साथ लोही का मजबूत सेलिंग पैकिंग इबं फिलिंग मशीन वांपक यंत्र अन्य आवश्यक टूल एवं उपकरण गुड़ बनाने के लिए गन्यकर रसं और मशीन के साथ बड़ी कड़ाई वर्ग मीटर स्थान होना अवश्चक है इसके साथ ही कुछ जरूरी निर्मान कारे भी करवाना पड़ सकता है जिसमें लगबग 1500 रुपए प्रति वर्ग मीटर का खर्च आ सकता है गुड की खपत और दाम वैसे तो गुड की खपत पूरे वर्ष रहती है मगर जाडों में इ जापताहिक बाजारों के माध्यम से सीधे ग्राकों तक अपना गुड पहुचा सकते हैं गुड के व्यपार में कुल लागत इस बिजनस में कितना निवेश करना पड़ सकता है ये गन्ने का रस निकालने वाली मशीन से निश्चे होगा बिजनस की शुरुआत में तो आप हैंड मशीन का इस्तेमाल कर सकते हैं जिसकी लागत तकरीबं 10,000 रुपए तक होगी लेकिन जब आप बिजनस को पहला रहे हैं तब आपको आधुनिक मशीनों की मदद लेनी पड़ती है इन मशीनों का दाम लगबग 20,000 रुपए से 80,000 रुपए तक होता है क्रेशर मशीन बिजनस अधिकतर तौर पर असंगठित क्षेत्रो द्वारा किया जा रहा है यदि कोई इसका बिजनस करना चाहता है तो प्रॉपराइटर्शिप के तौर पर रजिस्टर कर सकता है प्रॉपराइटर्शिप क्या है आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक में इसका जालेंग पा सकते हैं इस बिजनस के लिए जी एश्टी रिजिस्टरेशन एक निष्चित टरन ओओर की सीमा तक अनिवारे नहीं है लेकिन यदि आप चाहें तो वल इंटरी जी करवा सकते हैं इसके अलावा इस business के लिए local authorities जैसे नगर निगम नगर पालिका आदी से trade license की अवशकताप पढ़ सकती है trade license यानि की वैपार अधिकार पत्र शहर municipal corporation द्वारा दिये जाने वाला एक license है किसी भी वैपार को शुरू करने के लिए इस license का होना अनिवार है fssi खाने पीने का business शुरू करने के लिए ffsi license लेना जरूरी होता है ये आपके product की गुणवत्ता को check करके आपको license प्रोवाइड कराता है fire noc ऐसा वैपार जिसमें आग की आवशकता होती है तो ऐसे में इस license का होना अनिवारे होता है fire department से no objection certificate प्रोवाइड करने के बाद business शुरू किया जा सकता है इसके अलावा वैपार और वैपारियों को बढ़ावा देने के लिए भारत सरकार लगातार MSME माद्यम से सहायता कर रही है गुड के वैपार में कितना हो गाला यदि आप हर दिन 40 kg गुड बनाते हैं और आप कम से कम 30 रुपए प्रती किलोग्राम दर से बेचा जाए तो प्रती दिन आप तकरीबन 1000 से 1200 रुपए तक कम आ सकते हैं बिजनस के लिए बनाए marketing strategy यदि आप अपने गुड की marketing करना चाहते हैं तो आपको सबसे पहले अपने brand का एक अच्छा सा नाम चुड़ना होगा जिससे आपके गुड का नामकरन हो सके और इसी नाम से आपके product को जाना जा सके आप अपने गुड का promotion online और offline दोनों तरीकों से करा सकते हैं online के लिए आपको अपने social media account से promotion करना होगा जिससे आपके product के बारे में आपके दोस्तों को या followers को पता चल सके और वो आपको online order दे सके साथ ही यदि आप promotion में पैसे खर्च कर सकते हैं तो आप online promotion के लिए पैसे लगा सकते हैं offline promotion के लिए आप मिठाईयों के दुकाने, सामाने बाजार, किराना स्टोर, mall आदी जगाओं पर जाकर आप अपने product को sample के तौर पर दे सकते हैं जिससे लोगों को आपके product को test करने का मौका मिले और पसंद आने पर वो आपके गुड़ को खरीद सकें तो आप अपनी गुड़ का इस तरह से promotion कर सकते हैं याद रखें आपका गुड़ जितना अधिक बिकेगा उतना अधिक कमाई होगी गुड़ बनाने की क्रिया गुड़ बनाने के लिए पहले अच्छी गुड़वत्ता वाले गन्ने साफ करके क्रशर मशीन की सहायता से उसका रस निकाल लिया जाता है और उसे किसी बड़े बरतन या ड्रम में जमा कर लेते हैं गन्ने का रस निकालने के बाद उसे पकाने के अवशक्ता होती है जिसके लिए जमीन में गड़ा करके बड़ी सी कड़ाई चड़ाई जाती है जिसमें गन्ने का रस डाल देते हैं कड़ाई में गन्ने का रस उबालते हैं उबालते समय उसमें सुखलाई के पौधे के तने या पौधे का रस डाला जाता है जिसकी सहायता से रस में मिला हुआ मैल और कूरा उबाल के साथ उपर आ जाता है जिसे बाहर निकाल दिया जाता है एक निश्चित समय तक रस्त को उबाला जाता है और साथी रस्त को चलाना भी पड़ता है निर्धारित समय तक तेज आँच पर उबलने के बाद रस्त काफी गाड़ा हो जाता है संतुलित तापमान में आने के बाद मन्चाहे सांचे में या हाथ की साहिता से गुड को आकार देते हैं गन्ने का रस निकालने से लेकर गुड का आकार देने के लिए लगभक 3-4 व्रक्तियों के आविशक्ता होती है व्यपार के लिए लोन ले यदि आपके पास गुड का बिजनेस करने के लिए प्राप्त धन नहीं है तो आप सरकार की तरफ से मदद ले सकते हैं गुड का बिजनेस करने वाले खादी ग्राम उद्द्योग प्रशिक्षन के इंद्र में चाहकर गुड बनाने की प्रक्रिया सीख सकते हैं